पिछले वाला कॉन्सेप्ट आपको समझ पे आ गया होगा। अब हम नया देखते हैं। ये मैंने, ये क्या है हमारा, जैसा आप जानते हैं ये है अर्थ। अब आप सोच रहे होंगे ये लाइन क्या है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा, आगे कुछ चैप्टर में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ थोड़ा समझना था वो मैं पहले आपको बता दूं। अर्थ को एक ये क्या है, मतलब लाइन बनाया तो हूं पर ये इनविजिबल लाइन है, काल्पनिक लाइन है। ये देखिए ये लाइन है जिसको जीरो डिग्री कहते हैं, और फिर इसके नीचे एक और लाइन है जो साढ़े तेईस डिग्री पे है, और एक और लाइन है जीरो डिग्री के जस्ट ऊपर, वो भी साढ़े तेईस डिग्री है। अब ये एन और एस क्या है ये मैं बता दूं, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। आप जानते होंगे पोजीशन के बारे में, डायरेक्शन। ये वाली ईस्ट होती है, ये वेस्ट होती है, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है। तो वैसे ही ये अर्थ की अगर हम लोकेशन देखें तो ये ऊपर वाला पार्ट है जो वो नॉर्थ हो जाएगा, नीचे वाला पार्ट है ये साउथ हो जाएगा। अब ये जो तीनों लाइन है, अब इसका कुछ ना कुछ नाम भी होगा, तो मैं आपको बता दूं कि जो जीरो डिग्री वाली लाइन है इसको हम इक्वेटर कहते हैं या फिर विषुवत रेखा भी कहते हैं। ये ऊपर वाली रेखा है जो, इसको मैं हम कहते हैं Cancer, Tropic of Cancer, Tropic of Cancer. और नीचे वाली रेखा जो है साढ़े तेईस डिग्री साउथ की, उसे हम कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। अब देखिए इक्वेटर को अगर हम मैं बोलूं हिंदी में तो विषुवत रेखा कहते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को कहेंगे हम कर्क रेखा, और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है इसको हम कहेंगे मकर रेखा। याद रख लीजिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में जो है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न साढ़े तेईस डिग्री साउथ में है, और बीच की जो ये लाइन है इक्वेटर है। आप बोलेंगे ये मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ, तो मैं अभी आपको पता चल जाएगा ये मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ। अब ये देखिए ये हमारा, अभी मैं यहाँ बता देता हूँ, नहीं ये हमारा सन है और ये हमारी अर्थ। अब अर्थ क्या है, सन के चक्कर लगाती है, ऐसे ऐसे घूमती रहती है, और ये अपने एक्सिस पे भी रोटेट करती है। मतलब मैं बात करूं कि ये मान लीजिए अर्थ है, तो ये खुद तो घूमेगी, गोल गोल खुद तो घूम रही है, ये घूमते घूमते ऐसे घूमते घूमते इसके रोटेशन भी कर रही है, बीच में सन है, ऐसे ऐसे इसके रोटेशन कर रही है और खुद भी घूम रही है। ठीक है, इतना समझ गए आप। अब देखिए, अब मैं आपको बताता हूं कि ठंडी गर्मी कब कहाँ कैसे पड़ती है। हमारा जो ये सन है बीच में। अब ये जो हमारी अर्थ है ये रोटेशन कर रही है, खुद की उसमें तो घूम रही है। अब ये क्या होता है, जो सन है, सन की पोजीशन है जो अर्थ के पास है, मतलब सन, इसको मैं मिटा दूँ यार। देखिए सन जो है, सन की जो डायरेक्शन है वो इतने से इतने में ही रहेगा। मतलब अर्थ जब घूमेगी तो सूरज की जो रोशनी है डायरेक्ट सिर्फ इन तीनों के बीच में ही लगेगी। कभी यहाँ लगेगी, फिर यहाँ बढ़ेगी, फिर यहाँ लगेगी, फिर यहाँ लगेगी। मतलब सन की जो डायरेक्ट रेस है वो सिर्फ इन तीनों के बीच में ही रहेगी। अब मैं बताता हूँ आपको, बहुत ही बढ़िया चीज बता रहा, आज इससे पहले आपको नहीं पता होगी। तो जो सन है जो डी जीरो डिग्री में है, सबसे पहले सन यहाँ है, कब है? सन की जो डायरेक्ट रेस है इक्वेटर में, इसको लिख दूँ इक्वेटर। सन की डायरेक्ट रेस इक्वेटर में कब पड़ती है? तो 21 मार्च। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में भी आता है कि इक्वेटर में डायरेक्ट रेस सन की कब पड़ती है, तो आपको बताना पड़ेगा 21 मार्च। अब मार्च के बाद सन जो है यहाँ है अभी सन, तो सन यहाँ से कहाँ गया? ऊपर। कहाँ गया? कैंसर में, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में गया, मतलब कर्क रेखा में गया। तो अब ये यहाँ गया, तो अब यहाँ कब जाएगा? तो इसमें क्या चलता है, तीन तीन महीने का हिसाब चलता है। तो जनवरी, फरवरी और यहाँ पे आया मार्च।